स्टूडेंट्स, कैसे हो आप लोग? Maurya Education में आपका स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे compound interest chapter number 14, practice number 14.1 को कंप्लीट करेंगे, जो कि एट्थ स्टैंडर्ड का मोस्ट इम्पॉर्टेंट चैप्टर है। स्टूडेंट्स, अगर आपने इसको अच्छे से जान लिया और समझ लिया तो आपको Compound Interest में आगे कहीं पर कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा, क्योंकि ये बेसिक है, स्टार्टिंग है। तो अगर हम स्टार्टिंग अच्छे से समझ जाते हैं और सीख जाते हैं तो आगे हमको कोई भी चीज़ एकदम इजी और सिंपल लगने लगता है। बस इसके लिए आपको इस वीडियो पर ध्यान से बने रहना है। इस वीडियो को आप ध्यान से देखिए, ध्यान से समझने की कोशिश कीजिए, आगे आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। और बच्चों, हम एक रिक्वेस्ट आपसे और करेंगे कि आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे वीडियो को Like और शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को Subscribe करके बेल आइकॉन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आपको नोटिफिकेशन भी मिलता रहेगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं Compound Interest के बारे में। देखिए, हमने यहाँ पर फार्मूला लिख दिया है कि Compound Interest किसको बोलते हैं, सिंपल इंटरेस्ट किसको बोलते हैं, क्योंकि हमने सिक्स और सेवेंथ में क्या पढ़ा है, सिंपल इंटरेस्ट के बारे में पढ़ा है। तो सिंपल इंटरेस्ट का सिंपल सा फार्मूला है P into R into T upon hundred. P equal to principal, R equal to rate होता है, T equal to time होता है। Compound interest में भी वही सारी बातें हैं। यहाँ पर भी P equal to principal bracket में वन प्लस आर अपान हंड्रेड और ब्रैकेट को क्लोज कर देते हैं और ब्रैकेट के ऊपर क्या आता है, एन आता है। एन का मतलब होता है नंबर ऑफ ईयर्स या नंबर ऑफ टाइम या टाइम जो भी दिया है उसके बारे में। अमाउंट इक्वल टू होता है प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट। अब यहाँ पर हम एग्जाम्पल वन को देख लेते हैं बच्चों। एग्जाम्पल वन में हमको दिया है प्रिंसिपल। प्रिंसिपल किसको किसको बोलते हैं, जो पैसे का हम लेन देन स्टार्टिंग में करते हैं वो हमारा अमाउंट क्या कहा जाता है, प्रिंसिपल होता है। ठीक है, अब प्रिंसिपल के बाद टाइम दिया है थ्री इयर्स और रेट दिया है ट्वेल्व इंटू वन अपान टू। इसको हम लिख सकते हैं ट्वेंटी फाइव अपान टू भी लिख सकते हैं। टू ट्वेल्व हज़ार ट्वेंटी फोर प्लस वन को ऐड किए ट्वेंटी फाइव अपान टू, या हम इसको परसेंटेज में अगर लिखें तो क्या लिख सकते हैं, ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट भी लिख सकते हैं। ठीक है, जिसको हम डेसिमल बोलते हैं। ठीक है, आगे हमको इसको सॉल्व करना है तो हम सॉल्व कैसे करेंगे बच्चों, सारी चीज़ें दी गई हैं तो हम सोल्यूशन लिखेंगे। सोल्यूशन में ए इक्वल टू क्या होता है, पी ब्रैकेट में वन प्लस आर अपान हंड्रेड और यहाँ पर एन आ जाएगा। ठीक है, हमको प्रिंसिपल दिया है फोर थाउजेंड तो हम फोर थाउजेंड लिखेंगे। वन को वन की जगह रेट हमको दिया है क्या है, ट्वेंटी फाइव अपान टू ले लेते हैं। ठीक है, और अपान में ही क्या दिया है हंड्रेड, तो हंड्रेड मल्टीप्लाई में आ जाएगा। ब्रैकेट को क्लोज करेंगे और एन की जगह हम क्या लिख देंगे, थ्री।
ठीक है, अब जो चीज़ें कटती है उसको हम काट देंगे। ट्वेंटी फाइव वन जा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फोर जा हंड्रेड होता है। ठीक है, तो नेक्स्ट लाइन में हमको क्या मिल जाएगा, फोर थाउजेंड, यहाँ पर वन लिखेंगे और वन अपान फोर टू जा एट। ठीक है, और यहाँ एन की जगह थ्री आ जाएगा। ठीक है, आगे हम इसको वन प्लस कितना दिया है, वन अपान एट को ऐड करेंगे। जब इसको आप ऐड करोगे बच्चों तो ये फ्रैक्शन है, फ्रैक्शन का आपको हमने एडिशन, सब्ट्रैक्शन, डिवीजन और मल्टीप्लिकेशन सारी चीज़ें बताई हैं। अगर इसको आप ऐड करेंगे तो यहाँ ऊपर हो जाएगा नाइन और अपान में हो जाएगा एट और नाइन अपान एट और इस साइड में आ जाएगा थ्री, क्योंकि ईयर दिया है, नंबर ऑफ ईयर्स हम यहाँ पर लिखते हैं। आगे आपको क्या करना है, four thousand into nine upon eight cube है। ठीक है, तो nine into nine into nine लिख देते हैं और अपान में हमारे पास क्या बचा है, एट इंटू एट इंटू एट। ठीक है, अब इसको आप सॉल्व करेंगे तो क्या मिलेगा बच्चों आपको, एट से इसको काटिए, एट फाइव जा फोर्टी होता है और जीरो जीरो फाइव हंड्रेड आया। आगे हमको अभी भी डिवाइड कर सकते हैं, फोर से डिवाइड करते हैं तो फोर टू जा एट हो जाएगा और यहाँ हो जाएगा फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, फोर फाइव जा ट्वेंटी। अब हमको क्या मिल गया बच्चों, one twenty five into nine into nine into nine और अपान में हमको मिल गया अभी भी टू इंटू एट। अब इसको हमको टोटल मल्टीप्लाई करना है और डिवाइड करना है किससे, टू इंटू एट से हमको डिवाइड करना है। अब देखिए इसको आगे क्या कर सकते हैं, one twenty five into nine nine जा एटी वन, हम नाइन इंटू एटी वन लिख दें और अपान में सिक्सटीन हो जाएगा। ठीक, अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे, वन ट्वेंटी फाइव को नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन वन टू फाइव आएगा और इंटू एटी वन और डिवीजन में हमारा क्या है, सिक्सटीन है। अब आप इसको एटी वन से मल्टीप्लाई करेंगे बच्चों तो आपको क्या मिलेगा, यहाँ पर एटी फाइव से मल्टीप्लाई करने, एटी वन से मल्टीप्लाई करने के बाद आपको मिल जाएगा, एटी फाइव से मल्टीप्लाई करने के बाद आपको मिलेगा, यहाँ पर मैं इस साइड लिख देता हूँ कितना मिल जाएगा, यहाँ पर आप मल्टीप्लाई करेंगे तो nine one one two five मिल जाएगा। ठीक है, ninety one thousand one hundred and twenty five. अब इसको डिवीजन में क्या है, सिक्सटीन, सिक्सटीन से हम भाग करेंगे। यहाँ देखिए मैं लिख देता हूँ one one two five into eighty one करने के बाद आपको ये मिला है। ठीक है, अब इसको जो वैल्यू मिली है इसको डिवाइड कीजिए, सिक्सटीन से डिवाइड करेंगे तो कितना होता है, सिक्सटीन फाइव जा एटी। ठीक, यहाँ इलेवन बचेगा, यहाँ वन को हमने कैरी किया, सिक्सटीन सिक्स जा कितना होता है नाइन्टी सिक्स। इसको आप माइनस करेंगे तो ग्यारह में से छः गया पाँच बचा और यहाँ दस में से नौ गया एक। अब हमने यहाँ पर टू को कैरी किया, कितना हो गया वन फिफ्टी टू। नाइन जा होता है one forty four, one forty four को माइनस करेंगे तो एट बचा और यहाँ फिर से हमको फाइव मिला, कितना हो जाएगा सिक्सटीन फाइव जा एटी हो जाएगा हमारा, फाइव बचा। फिर अब हम डेसिमल बढ़ाएंगे और एक जीरो को कैरी करेंगे, यहाँ हो जाएगा सिक्सटीन थ्री जा फोर्टी एट, टू बचा, जीरो को कैरी किया, सिक्सटीन वन जा सिक्सटीन, ठीक है, फोर बचा। तो दो डिजिट मिल गया तो हम इसी को आंसर बना देंगे। कितना five thousand six hundred ninety five point thirty one. ये क्या मिला बच्चों, ये हमको अमाउंट मिल गया, ठीक है। यहाँ पर हमको क्या मिल गया, अमाउंट मिल गया। अब इस अमाउंट में से हम क्या करेंगे, principal को माइनस कर देंगे। हम लिखेंगे यहाँ पर interest हमसे पूछा जा रहा है तो interest इक्वल टू होता है अमाउंट माइनस principal. Principal को हम यहाँ पर माइनस करेंगे तो five thousand six hundred ninety five point thirty one minus four thousand करेंगे तो हमको क्या मिल जाएगा one thousand six hundred ninety five point thirty one rupee. ये हमारा थ्री इयर्स का interest हुआ, थ्री इयर्स का interest हुआ। तो इस तरह से इसको सॉल्व करना था। अब चलिए हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेकंड हमको दिया है यहाँ पर कि find the amount and compound interest. हमको दो चीज़ें पूछी जा रही है, एक तो Compound Interest पूछा जा रहा है और दूसरा हमसे अमाउंट पूछा जा रहा है। तो फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं बच्चों, हमारा जो कि प्रैक्टिस सेट का क्वेश्चन है। फर्स्ट क्वेश्चन हमको क्या दिया है, principal दिया हुआ है, रेट दिया है, टाइम दिया है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर वन की तरफ हम चलते हैं। यहाँ पर हम क्वेश्चन नंबर वन का फर्स्ट पार्ट डाल देते हैं। जो चीज़ें दी गई हैं हम लिख देते हैं। यहाँ पर हमको P दिया है principal इक्वल टू टू थाउजेंड, हमने टू थाउजेंड लिख दिया। रेट हमको दिया है, रेट कितना दिया है बच्चों, फाइव परसेंट दिया है, हमने फाइव लिख दिया। और टाइम हमको कितना दिया है, टाइम हमको दिया है टू ईयर, टू ईयर, ठीक है। अब ये सारी चीज़ें हमने लिख दिया। हमसे पूछा जा रहा है अमाउंट और interest बताना है। तो फर्स्ट हम अमाउंट निकालेंगे। अमाउंट का फार्मूला क्या है, P ब्रैकेट में one plus R upon hundred और यहाँ आ जाएगा N। वैल्यू पुट कर दीजिए, P के जगह आ जाएगा टू थाउजेंड वन और रेट हमारा क्या है फाइव परसेंट और यहाँ हम टाइम लिख देंगे टू ईयर्स। देखिए फाइव वन जा फाइव, फाइव ट्वेंटी जा हंड्रेड होता है। अब हमको क्या मिल जाएगा यहाँ पर टू थाउजेंड और इसको आप मल्टीप्लाई करके ऐड करेंगे तो क्या मिलेगा आपको into twenty one upon twenty और यहाँ टू टाइम है तो हम क्या करेंगे इसको टू यहाँ रखते हैं, फिर आगे हम क्लियर लिखते हैं two thousand into स्क्वायर में है तो twenty one into twenty one हो जाएगा और divided by twenty into twenty हो जाएगा। अब देखिए दो जीरो कट रहा है तो काट देते हैं, टू टेन जा कट रहा है काट दिया हमने। अभी भी नीचे क्या बचा है, टू बचा है, टू फाइव जा, ठीक, काट दिया हमने, कट गया जो तो। अब आगे हम एक लाइन और लिख देते हैं, ऊपर फाइव बचा है और यहाँ twenty one into twenty one है। ट्वेंटी वन से ट्वेंटी वन को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या मिलेगा बच्चों, आपको मिलेगा फोर फोर्टी वन और इंटू फाइव से फिर से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो फाइव वन जा फाइव और फाइव फोर जा कितना होता है ट्वेंटी को हम यहाँ जीरो लिखते हैं, फाइव फोर जा ट्वेंटी और टू जोड़ेंगे ट्वेंटी टू, तो हमको two thousand two hundred and five rupees क्या मिल गया, अमाउंट मिल गया। तो एक तो हम बता देंगे कि हमारा अमाउंट कितना है, two thousand two hundred and five rupees है। आगे हमसे पूछा जा रहा है interest, तो interest इक्वल टू क्या होता है स्टूडेंट्स, यहाँ पर हमको interest इक्वल टू अमाउंट, तो हम लिख देंगे यहाँ पर अमाउंट और माइनस क्या कर देंगे principal, principal को माइनस कर देंगे तो हमको Compound Interest मिल जाएगा। अमाउंट हमने निकाला two thousand two hundred and five और principal हमारा है टू थाउजेंड, इसको अगर माइनस करेंगे तो टू जीरो फाइव हमको क्या मिल जाएगा, यहाँ पर interest मिल जाएगा बच्चों। तो इस तरह से इसको सॉल्व करना है। इसमें हम इसका सेकेंड पार्ट भी देख लेते हैं। सेकेंड पार्ट में हमको जो जो दिया है हम यहाँ पर लिख देते हैं। P equal to principal हमको दिया है फाइव थाउजेंड, ठीक है, फाइव थाउजेंड हमने लिख दिया। रेट हमको दिया है, रेट कितना दिया है बच्चों, एट परसेंट दिया है, एट हमने लिख दिया। और हमको दिया है यहाँ पर टाइम, टाइम हमको दिया है थ्री इयर्स, तो हमने टाइम लिख दिया थ्री इयर्स। अब आगे हमको क्या करना है, सेम वही चीज़ें करनी है, तो कोई दिक्कत नहीं है, हम इसको भी अच्छे से कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है, न तो इसमें डरने और घबराने की बात है। आगे चलिए, आगे हमको फिर से वही फार्मूला लिखेंगे, ए इक्वल टू पी ब्रैकेट में one plus R upon hundred. बच्चों आपको फार्मूला भी याद करने की ज़रूरत नहीं है, मैं इतनी बार लिख रहा हूँ और समझा रहा हूँ आपको कि पूरी तरह आपको लर्न हो जाएगा। चलिए पी के जगह हम लिखेंगे फाइव थाउजेंड, वन की जगह वन आएगा, रेट की जगह हम आठ को लिखेंगे और डिवाइडेड बाई सौ कर देंगे और यहाँ थ्री हो जाएगा। अब देखिए इसको चाहिए तो आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, चाहिए तो इसको फोर से डिवाइड हो रहा है, इसको आप डिवाइड भी कर सकते हैं। अगर डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा, फोर टू जा एट और फोर ट्वेंटी फाइव जा हंड्रेड होता है। आगे हम क्या लिखेंगे, फाइव थाउजेंड और इसको एक बार और लिख देते हैं one plus two upon twenty five और यहाँ क्यूब हो जाएगा, इक्वल टू फाइव थाउजेंड और इसको हम जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, twenty seven upon twenty five, ये भी हमारा क्यूब में आ गया। आगे हमको क्या करना है, आगे देखिए मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, ठीक। आगे हम इसको लिख देते हैं five thousand into twenty seven into twenty seven into twenty seven हो जाएगा। क्यों? क्योंकि थ्री टाइम है, और divided by twenty five into twenty five into twenty five. Twenty five से काटेंगे हम तो क्या मिलेगा, ट्वेंटी फाइव टू जा, यहाँ टू हंड्रेड हो गया। फिर से ट्वेंटी फाइव से भाग देंगे तो एट जा हो गया, ठीक है, एट जा में कट गया। अब हमारे पास क्या मिला, अब देखिए ट्वेंटी ट्वेंटी सेवन का हमको क्यूब निकालना है। अगर आपको आता है तो ठीक है, नहीं तो इसका क्यूब निकाल लीजिए। ट्वेंटी सेवन का अगर आप इसको स्क्वायर करेंगे तो स्क्वायर आपको क्या मिलेगा, स्क्वायर मिलेगा सेवन ट्वेंटी नाइन इंटू फिर से ट्वेंटी सेवन कर दीजिए, और जो आएगी वैल्यू उसमें क्या करना है हमको, फिर से एट से मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। तो इसको फिर से एट से मल्टीप्लाई करना है, डिवीजन में क्या आ जाएगा, अभी भी ट्वेंटी फाइव यहाँ पर बचा हुआ है। आप इसको टोटल मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मल्टीप्लाई करने पर आ जाएगा बच्चों one five seven four six four, one lakh fifty seven thousand four hundred and sixty four. आप seven twenty nine into twenty seven into eight को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको ये वैल्यू मिल जाएगी डिवाइडेड बाई ट्वेंटी फाइव। जब आप ट्वेंटी फाइव से इसको डिवाइड करेंगे बच्चों तो आपको मिलेगा six thousand two hundred ninety eight. आप इसको डिवाइड करके चेक कर लीजिएगा तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। मैंने यहाँ पर आपको सॉल्व करके दिखा दिया है। अब इसमें क्या करना है, आप इसको ऐसा भाग कर सकते हैं ना, जाके इसको 25 से भाग करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, six thousand two hundred ninety eight point five six आपको यहाँ पर मिल जाएगा अमाउंट। इसको हम क्या बोलेंगे, अमाउंट बोलेंगे। अब हमको चाहिए क्या, interest चाहिए, तो interest equal to amount minus, amount minus क्या लिखेंगे, principal. अब देखिए अमाउंट हमारा six thousand two hundred ninety eight point fifty six है और माइनस हम क्या करेंगे, फाइव थाउजेंड को, फाइव थाउजेंड को माइनस कर देंगे तो क्या बचेगा, one thousand two hundred ninety eight point five six rupees. यही हमारा interest आ जाएगा। तो ये हमारा interest हो जाएगा और यहाँ पर हमारा ये जो अमाउंट आया है ये क्या हो जाएगा, अमाउंट, जिसको कि हमको दो चीज़ें पूछी गई है, अमाउंट पूछा गया है और interest पूछा गया है। अब चलिए हम चलते हैं थर्ड क्वेश्चन पर।
बस बच्चों इसको स्टेप बाय स्टेप आप करते जाइए, ज़रा भी दिक्कत नहीं आएगी आपको। हम थर्ड क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। यहाँ पर थर्ड क्वेश्चन में हमको क्या दिया है बच्चों, थर्ड क्वेश्चन में हमको दिया है कि अगर आप देखेंगे तो principal दिया है, principal, ठीक है, हम principal को यहाँ पर लिख देते हैं। Principal इक्वल टू 4000 दिया है, रेट हमको दिया है 7.5% और टाइम हमको दिया है 2 year, time equal to 2 year लिख देंगे। अब देखिए हमको वैल्यू पुट करना है तो पहले हम क्या लिखेंगे, फार्मूला लिखेंगे। A equal to P bracket में 1 प्लस आर अपान 100 और यहाँ पर हो जाएगा एन नंबर ऑफ ईयर्स, ठीक है। वैल्यू पुट कीजिए, यहाँ पर वैल्यू पुट करेंगे तो 4000 है, 1 1 की जगह आएगा। अब देखिए यहाँ पर क्या है, 7.5% दिया है और अपान में 100 हो जाएगा और यहाँ 2 ईयर्स है तो 2 हो जाएगा। अब आगे एक लाइन और लिख देते हैं, आपको समझने में आसानी रहेगी। अब देखिए 1 1 ही रहेगा, यहाँ पर 7.5 है तो 7.5 को हटाना होगा तो क्या करना होगा, 10 से मल्टीप्लाई करना होगा। जब ऊपर हम 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमको क्या करना होगा, नीचे भी 10 से मल्टीप्लाई करना होता है, ठीक है। आपने इसको किया भी है। आगे देखिए यहाँ पर हो जाएगा 4000, यहाँ पर 1, फिर जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो 75 और नीचे मल्टीप्लाई करेंगे तो 1000 हो जाएगा, ठीक है, क्लियर है। अब आगे हम क्या करेंगे, इसको डिवाइड करेंगे। देखिए 25 थ्री जा होता है 75 और 25 फोर जा 100 और यहाँ हो गया 40। अब क्या मिला हमको, 4000 यहाँ पर मिला और यहाँ 1 प्लस थ्री अपान फोर्टी और यहाँ स्क्वायर हो गया, इक्वल टू 4000 को हमने 4000 लिखा। अब इसको आप जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा बच्चों, 43 अपान फोर्टी। अब यहीं पर चाहिए तो आप 2 टाइम लिख दीजिए क्योंकि आपको सारी चीज़ें मालूम हो गई है कि ये वैल्यू कैसे आई है। देखिए दो जीरो दो जीरो से काटिए, सिंपल तरीके से आप जाइए। 4 से काटेंगे, 4 टेन जा फोर्टी होता है। अब ऊपर हमको क्या बचा, 10 है और नीचे अभी भी देखिए यहाँ पर 4 है, हाँ तो डिवीजन में 4 रहेगा। आप लिख दीजिए इसको 10 इंटू फोर्टी थ्री इंटू फोर्टी थ्री और डिवीजन में हमारा 4 अभी बाकी है, ठीक। अब इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे तो 43 को जब आप मल्टीप्लाई करेंगे 43 से तो आपको क्या मिलेगा, यहाँ पर मिल जाएगा 1849। अब देखिए स्क्वायर अगर आपको नहीं निकालने आता है तो स्क्वायर का भी हमने यहाँ पर वीडियो डाला है जो कि हमारे ट्रिक में है, आप उसको भी देख सकते हैं। 43 का स्क्वायर आप सिंपल तरीके से कैसे कर सकते हैं, 3 का स्क्वायर होता है 9 तो हम यहाँ जीरो नाइन लिखेंगे और 4 का स्क्वायर कितना होता है 16। अब दो स्टेप हो गया। तीसरा स्टेप हमको क्या करना है, फोर थ्री जा ट्वेल्व और ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर, इसी को ऐड कर दीजिए। यहाँ नाइन हो गया, यहाँ पर फोर आ गया और यहाँ आपका एट और वन, ठीक। ये निकल गया हमको स्क्वायर और इसमें हमको टेन से मल्टीप्लाई करना है तो one eight four nine into ten और डिवाइडेड बाई फोर हो जाएगा। आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो one eight four nine zero और अपान फोर हो जाएगा। डिवाइड कीजिए, फोर फोर जा सिक्सटीन होता है, टू बचा फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, ठीक है। और यहाँ नौ बचा तो नौ को हमने कैरी किया है, ठीक है। फोर टू जा एट, वन बचा फोर टू जा एट। अब आगे हम डेसिमल बढ़ाएंगे, फोर फाइव जा ट्वेंटी। हमको क्या मिल गया, four thousand six hundred and twenty two rupees. इसको क्या बोलेंगे बच्चों, इसको हम बोलेंगे अमाउंट। तो ये हमको अमाउंट मिल गया। अब आगे हमको क्या चाहिए, यहाँ पर हमको एक तो पूछा गया है अमाउंट और दूसरा क्या पूछा गया है, interest. तो अमाउंट तो हम बता देंगे कि हमारा अमाउंट कितना आ गया, four thousand six hundred twenty two point five fifty, ठीक। अब interest, interest इक्वल टू क्या होगा, interest के लिए हमको वही फार्मूला लगाना पड़ेगा जो हम पहले से लगाते आ रहे हैं, अमाउंट माइनस principal. अमाउंट हमारा four thousand six hundred twenty two point five zero और माइनस principal हमारा क्या है, फोर थाउजेंड। अगर इसको माइनस करेंगे तो six twenty two rupee fifty पैसे, ये आपका क्या आ गया, interest आ गया। तो इस तरह से इसको सॉल्व करना था बच्चों। आपके practice set 14.1 में देखेंगे तो आपको तीन कॉलम दिया गया है और तीन लाइन दिया गया है, ठीक है। कॉलम और यहाँ पर इस कॉलम में एक तरफ principal, रेट और ड्यूरेशंस दिया है और दूसरे तरफ उसकी वैल्यू पूछी गई है। तो चलिए इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर वन पूरी तरह कंप्लीट हुआ। अब चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर टू पर। तो क्वेश्चन नंबर टू में क्या दिया है हमको बच्चों, क्वेश्चन नंबर टू में दिया है कि हमको पहली बात तो क्वेश्चन मैं पढ़ देता हूँ। Sameer Rao has taken a loan twelve thousand five hundred at the rate of twelve P C P A, ठीक है, for three years. If the interest is compounded annually then how many rupees should he pay to clear his loan. Total वो पैसा कितना रिटर्न करेंगे उसके बारे में पूछा जा रहा है। कोई बात नहीं, तो हम यहाँ पर लिख देते हैं principal जो उन्होंने लिया है कर्ज वो हमारा principal कहा जाता है। रेट इन्होंने बताया है कि ट्वेल्व परसेंट का रेट लगाया गया है और टाइम को बताया है उन्होंने कि थ्री इयर्स के लिए लिया है, ठीक है। तो हमने यहाँ पर ये तीनों चीज़ें लिख दी है, अंडरलाइन भी कर दिया। आप यहाँ पर कंफ्यूज मत हो होइएगा क्योंकि ऊपर की लाइन दूसरी है। चलिए अब हम फार्मूला वही लिखते हैं, A equal to P bracket में one plus R upon hundred और यहाँ एन हो जाता है।
पी हमारा है 12,500, 1 वही रहेगा, रेट हमारा 12% और डिवाइडेड बाई 100, और यहाँ पर हम एन की जगह क्या लिख देते हैं, टू आ, थ्री आ जाएगा। ठीक है, अगले लाइन में लिख देंगे, यहाँ पर हमने एन लिख दिया है। ठीक है, कोई बात नहीं है। आगे हम चलिए इसको सॉल्व करेंगे। तो इसको देखिए कटता है तो काट देंगे, फोर थ्री जा ट्वेल्व होता है और फोर ट्वेंटी फाइव जा हंड्रेड होता है। नीचे वाली लाइन में हम लिखेंगे 12,500, यहाँ one plus three upon twenty five लिखेंगे और यहाँ थ्री लिख देंगे क्योंकि एन की वैल्यू थ्री है। ठीक, अब 12,500 इसको अगर हम जोड़ेंगे तो क्या आएगा बच्चों, 28 हो जाएगा, 28 अपान ट्वेंटी फाइव आएगा और यहाँ क्यूब हो जाएगा। आगे, आगे हमको क्या करना है, आगे हम लिख देंगे 12,500 into twenty eight into twenty eight into twenty eight और डिवाइड में क्या हो जाएगा, twenty five into twenty five into twenty five. जो कटता है उसको हम काट देते हैं पहले। ठीक है, देखिए ट्वेंटी फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव होता है, वन ट्वेंटी फाइव होता है, तो यहाँ फाइव हंड्रेड आ गया। ठीक, क्योंकि दो जीरो यहाँ पर लगा है। फिर से हम ट्वेंटी फाइव से भाग देंगे तो ट्वेंटी फाइव टू जा फिफ्टी होता है और एक जीरो आ गया। अब नीचे क्या बचा है, नीचे देखेंगे तो ट्वेंटी फाइव है, ऊपर ट्वेंटी है, तो ट्वेंटी फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव होता है, फाइव फोर जा ट्वेंटी होता है। आगे हमको क्या बच गया बच्चों, यहाँ पर फोर बच गया, यहाँ twenty eight into twenty eight into twenty eight लिख रहे हैं और अपान में अभी भी फाइव बचा हुआ है। अब इसको हमको क्या करना है कि सबको मल्टीप्लाई कर देना है। ठीक है, सबको मल्टीप्लाई कर देना है। मल्टीप्लाई करने के बाद फाइव से डिवाइड कर देना है। अब देखिए इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे तो मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी एट का स्क्वायर आपको मिल जाएगा फोर सिक्सटी फोर। ठीक है, अब इसको फिर से आप ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी एट से मल्टीप्लाई कीजिए। ट्वेंटी एट से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, यहाँ पर ट्वेंटी एट को मल्टीप्लाई करेंगे तो नहीं, यहाँ पर आप इसको मल्टीप्लाई कीजिए, इसका स्क्वायर रॉन्ग है, आप यहाँ पर फिर से मल्टीप्लाई कीजिए। ट्वेंटी एट का स्क्वायर कैसे निकालते हैं मैं बता देता हूँ। देखिए ट्वेंटी एट का स्क्वायर अब भी मैंने बताया था, तो एट का हमको क्या करना है, एट एट जा पहले सिक्सटी फोर लिखना है, एट का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर होता है फोर। अब आगे हमको थर्ड स्टेप क्या करना है, टू एट जा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू जा थर्टी टू, इसको जोड़ देना है, एक डिजिट छोड़ के जोड़ना रहता है। चार हुआ, यहाँ आठ हुआ और यहाँ सेवन हुआ, सेवन एटी फोर। अब फिर से इसमें हमको ट्वेंटी एट से मल्टीप्लाई करना है। ट्वेंटी एट से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको आ जाएगा टू वन नाइन फाइव टू।
अब इसके बाद अभी भी हमारे पास 4 बाकी है। 4 से मल्टीप्लाई करेंगे बच्चों तो आपको मिलेगा टोटल 87,808 मिल जाएगा। ठीक है, आप मल्टीप्लाई करके पूरा लिखिएगा। देखिए 4 2 जा 8 होता है, 4 5 जा 20 को हमने 0 लिखा, 4 9 जा 36, ठीक, 36 और 36 में टू, टू को जोड़ेंगे 38 हुआ, 3 को हमने कैरी किया, 4 1 जा 4 में 3 को जोड़ा 7 आया, 4 2 जा 8। अब इसको हम क्या करेंगे, फिर से इसको हमको डिवाइड करना है किससे, 5 से। अब डिवाइडेड बाई 5 करते हैं तो क्या मिलेगा हमको, 5 से डिवाइड करके देखिए, देखिए जब हम 5 से डिवाइड करेंगे तो हमको यहाँ पर मिल रहा है, आप देख सकते हैं 5 से डिवाइड करने के बाद हमको क्या मिल रहा है यहाँ पर, 5 1 जा 5, ठीक, 3 बचा, फिर 37 हुआ, 5 7 जा 35, फिर यहाँ 2 बचा, 5 5 जा 25, 3 बचा, 5 6 जा 30, 5 1 जा 5, 3 बचा, 5 6 जा 30, 17,561.60। ये क्या आ गया बच्चों, ये अमाउंट आ गया। अब इसी अमाउंट में से हम principal को माइनस कर देते हैं तो हमको interest मिल जाता। लेकिन हमको इस क्वेश्चन में पूछा क्या गया है कि टोटल अमाउंट कितना पे करेंगे। ठीक है, तो टोटल अमाउंट इनका बनता है आफ्टर 3 ईयर्स 17,561 रुपीज़ एंड 60 पैसे। यही हमारा यहाँ पर आंसर हो जाएगा। एक क्वेश्चन और है इसमें बच्चों, उसको सॉल्व कर देते हैं। ठीक है, देखिए तो ये हमारा जो practice set 14.1 है वो पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। टू स्टार्ट अ बिजनेस, ठीक है, to start a business Salaka has taken a loan 8,000 at the rate of 10 into 1 upon 2 PCPA. After 2 years, how much compound interest will she pay, have to pay, हमको बताना है। यहाँ पर हमको interest बताना है। इसके पहले वाले में हमने अमाउंट बताया, लास्ट वन वाले में क्वेश्चन 3 में हम यहाँ पर interest बताएंगे। कोई बात नहीं, principal हमको दिया है, principal इक्वल टू हम लिख देंगे यहाँ पर। principal क्या दिया है, देखिए आप पूरा बुक दिख रही है आपके सामने। principal इन्होंने 8000 रुपीज़ लिया है कर्ज। रेट कितना लगाया गया है, रेट को बताया गया है 10 इंटू वन अपान टू, इसको हम 10.5 भी लिख सकते हैं या हम इसको क्या लिख सकते हैं, 21/2 भी लिख सकते हैं। तो जो आपको सुटेबल लगे वैसे आप आंसर निकाल सकते हैं। टाइम दिया है, टाइम 2 इयर्स है, ठीक है।
आफ्टर टू इयर्स वो रीपेमेंट कर रहे हैं। ठीक है, कोई बात नहीं। अब आगे देखिए हमको क्या करना है। आगे हमको यहाँ पर करना है कि पहला तो हमको फार्मूला लिखना होगा, A equal to P bracket में one plus R upon hundred और यहाँ पर एन आ जाएगा। पी हमको पता है एट थाउजेंड हम लिखेंगे, वन को वन रखेंगे, रेट हमको कितना मिला है, जो भी वैल्यू आपको अच्छा लगे उसको रख सकते हैं। टेन पॉइंट फाइव रखेंगे तो आपको टेन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तब ये हमारा डेसिमल हट जाएगा। ठीक है, या इसको फ्रैक्शन में रखते हैं तो हम क्या रखेंगे, ट्वेंटी वन अपान टू और इंटू हंड्रेड हो जाएगा और यहाँ एन की जगह टू आ जाएगा। एट थाउजेंड को हम एट थाउजेंड ही रखेंगे। अब इसको देखिए हम एक लाइन और लिख लेते हैं, वन प्लस ट्वेंटी वन अपान इसको मल्टीप्लाई करेंगे टू हंड्रेड होगा और यहाँ स्क्वायर। एट हंड्रेड एट थाउजेंड, इसको देखिए कट नहीं रहा है तो हम क्या करेंगे, डायरेक्ट जोड़ देंगे। तो डायरेक्ट जोड़ेंगे तो two twenty one upon two hundred हो जाएगा और यहाँ स्क्वायर हो जाएगा। आगे हम एट थाउजेंड लिखेंगे, two twenty one into two twenty one और अपान में क्या लिखेंगे, टू हंड्रेड इंटू टू हंड्रेड, क्योंकि ये स्क्वायर दोनों पर रहता है। जो वैल्यू कटती है उसको काट दीजिए। दो जीरो हमने पहले काटा, फिर यहाँ से एक जीरो काट दिया, तीन जीरो कट गया। अब यहाँ पर हमारा ट्वेंटी बचा है, यहाँ टू, टू से हम डिवाइड करते हैं, टू फोर जा हो गया, ठीक है, और फोर से इसको डिवाइड करते हैं तो फोर फाइव जा हो गया। अब हमारे पास क्या बचा बच्चों, two twenty one into two twenty one और अपान में फाइव हो गया। ठीक है, अब इसको हम अगर मल्टीप्लाई करेंगे, देखिए मैं यहाँ मल्टीप्लाई कर देता हूँ, two twenty one into two twenty one को मल्टीप्लाई, वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन टू टू, यहाँ पर टू से मल्टीप्लाई करेंगे टू होगा, यहाँ फोर और यहाँ फोर, ठीक है। थर्ड टू से मल्टीप्लाई करेंगे टू फोर फोर, इसको जोड़ देंगे तो वन हुआ, यहाँ फोर हुआ, यहाँ कितना हो गया एट हो गया, यहाँ पर भी एट और ये फोर आ गया। अब इसको डिवाइडेड बाई हमको फाइव भी करना होगा क्योंकि नीचे फाइव दिया हुआ है, ठीक है। जब इसको हम डिवाइड करेंगे फाइव से तो क्या बचेगा बच्चों, यहाँ पर देखिए फोर फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव होता है तो यहाँ थ्री बच गया, थर्टी एट हो जाएगा। फाइव सेवन जा थर्टी फाइव होता है, थ्री बच गया और यहाँ फोर, और फाइव सिक्स जा कितना होता है, फाइव सिक्स जा थर्टी होता है, ठीक। थर्टी वन को हमने यहाँ पर नीचे लिया, ठीक है। आगे हमको क्या बचेगा, आगे आप देखेंगे तो जब इसको डिवाइड कर रहे हैं तो कितना हुआ थर्टी फोर, थर्टी फोर में से थर्टी जाएगा। देखिए फिर से मैं बता दे रहा हूँ, यहाँ पर आप इसको डिवीजन करके देखिए, ठीक, four eight eight four one, इसको डिवाइड कीजिए फाइव से, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, थ्री बचा, यहाँ एट को कैरी किया, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, थ्री बचा, फोर को कैरी किया, फाइव सिक्स जा थर्टी हुआ, फोर को कैरी किया, फोर हमारा यहाँ पे बचा, वन को कैरी किया, फोर एट जा होगा, यहाँ फाइव एट जा होगा फोर्टी, वन बचा। अब वन में भाग नहीं जा रही तो हम डेसिमल बढ़ाएंगे, जीरो को कैरी करेंगे, फाइव टू जा टेन हो गया। हमको अमाउंट क्या मिल गया, five thousand seven hundred sixty eight point two twenty, इसको हम लिख देंगे, ठीक है। अब ये हमको क्या मिला, अमाउंट मिला। हमसे पूछा क्या जा रहा है, कितना interest पे किया। तो interest इक्वल टू क्या होता है बच्चों, हमारा जो भी है अमाउंट, ठीक है, अमाउंट माइनस जो हमारा principal है, जितना पैसा हमने उधार लिया है, इसको माइनस कर देंगे। तो nine thousand seven hundred sixty eight point two zero minus हमने एट थाउजेंड रुपीज़ का कर्ज लिया था, इसको माइनस करेंगे तो one thousand seven hundred sixty eight point two zero ये हमारा यहाँ पर interest आ जाएगा। यहाँ पर ये हमारा interest आ जाएगा। यही पैसा सलाका interest के रूप में पे करेगी। तो इस तरह से हमारा जो ये practice set number 14.1 था बच्चों, वो पूरी तरह से कंप्लीट हो गया एट्थ स्टैंडर्ड का। अब नेक्स्ट वीडियो, नेक्स्ट लेक्चर हम कल इसका अपलोड करेंगे जो कि 14.2 रहेगा। तो आप इस वीडियो को ध्यान से देखिए और समझने की कोशिश कीजिए। बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है और बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर है। इसको देखने और समझने के लिए बस आपसे यही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आप लास्ट तक देखिए। कोई भी आप वीडियो उठाइए उसको लास्ट तक देखिए, तब आपको पूरा रिजल्ट उसमें देखने और समझने को मिलेगा। तब आपको समझने और पढ़ने में भी काफ़ी मज़ा आएगा। चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए थैंक यू, बाय।